खबरे अभी तक के प्रायो जखेंग अविराज वर्ड स्कूर राजपुरा रोड थारु हेडा नमस्कार वी टीवी में आपका स्वागत है मैं योगे सर्मा आप देख रहे हैं खबरे अभी तक खबरों की ओर रुक करने से पहले एक नजर सुर्कियों की ओर इंटर आसियान क्रिकेट टूर्णमेंट से आयो जड़ छे टीम उने हिस्सा लिया सरावी ने पत्नी को फीटा पत्नी बेहोंस पत्नी फरार वाइट चोर ग्रपतार दो दिन के पुलिस रिमांड पर पूर्व यूथ कॉंग्रेस अध्यच ने किया करण सुझ में बिजली पिलर बॉक्स का उदगाटन पिलर बॉक्स कनेक्शन लेने वालों को दिया 24 गटे बिजली का बादा अब खबरे बिस्तार से UCSKM मिध्याले के प्रांगड में इंटर आसियाना क्रिकेट टूर्णामेंट का आयो जन्वा समापन किया गया इस टूर्णामेंट में 6 टीमों ने हिस्सा लिया आसियाना ग्रीन की टीम ने फाइनल मुकावला जीत कर टूर्णामेंट को अपने नाम किया इंटर आसियाना क्रिकेट टूर्णामेंट का आयो जन्वारा UCSKM मिध्याले के खेल मैदान में कराया गया फाइनल मुकावला आसियाना बिलेज ने अपनी पहले बल्लेवाजी करते हुए 109 रन का लच्छ रखा आसियाना ग्रीन ने 4 गेंसेस रहते मैच को अपने नाम किया मैन आफ दा मैच आसियाना ग्रीन के कप्तान सुमित राठी रहे टूनामेंट के दोरान आसियाना के मुक्य अधिकारी पीके जासवाल स्री आत्मा सरंड सेलेद्र सिंग्वाक यूरिक गागरीन मौझूद रहे सुमित राठी के कैप्टेम रोफ आशाना ग्रीश्टी यह लगता नहीं कि हम दिल्ली के भार है क्योंकि आशाना वालों ने इतना अच्छा में सारी शुवजायं प्रदान की हैं चाहे वो रहने के घर हो खेलने के लिए मैदान हो अच्छी मेंटेनन्स हो हर साल यह लोग अच्छा कंप्टेशन कराते हैं बच्चों के लिए ज़ स्पोर्ट साच कल्च्छल है तो हमें भीवाडी मरें के मसूद नहीं होता कि हम दिल्ली के भार हैं तो आशाना एंचाना ग्रूप और पीपल आशाना वूस लुकिंग आफर अस सो वेल थैक्जिसर आज यह जो क्रिकेट मैच का आयोजन किया जा रहा है कि सुद्दे से सग करेंड की भी ड्यमार्ड थी कि यूरी जी इंटर असीला क्रिकेट बहुत दिनों से नहीं हुआ है तो इसको हम लोग Levy ऌग्र इंटर ऊसीला क्रिकेट को प्लें किया और यह आज का दिन quiet देख रहे हैं मैदान में बाकी ना जारा तो आप भी कुछ देखी रहे हैं जिसर कितनी टीम होने लग भाग लिए इसमें हमारी आसियाना की 600 साइटीज ने भाग लिया है जिसमें आसियाना गुलमोहर आसियाना बगीचा असियाना गार्डन आसियाना आंगन आसियाना ग्री जी सर इस छेत्र के बच्चों को इस छेत्र के युवाओं को क्या संदिश देंगे आप छेत्र देखिए आज की युवापिडी जीस तरह से खेल और पढ़ाई को छोड़कर भी और दूसरे तिसरे लतों में फस गई है उससे दूर हटने का सबसे अच्छा उपाय है कि आप पढ़ाई से जो समय मिलता है आप खेल में मन लगाए खेल से आपके सरीर को भी फाइदा होता है और आपके मन को भी फाइदा होता है एक ब्यक्ती ने सराप पी कर पत्नी को लोहे की रोड से मारा और जखमी कर दिया पत्नी बेवोस हो गई और पती फरार हो गया ठाने में मामला दर्जकर पुलिस ने तलास सुरू कर दिया खेलतल कस्वे में एक सरावी राजेंदर जोगी ने अपनी पत्नी अंजू को सराव के नसे में दुतो कर लोहे की रोड से मारा और जखमी कर दिया और अपनी पत्नी को बेहोस हालत में छोड़कर फरार हो गया अंजू बे साहरा दो दिन तक जक्मी आलत में अपने घर तडपती रही उसके बाद अंजू के साथ ससुर ने बहाना लगाया की से गाई ने मारा है और उसे निजी अस्पताल में भरती करा दिया अंजू दो दिन बरती रही लेकिन हाला जाला खराब होने के कारण अंजू ने अपने भाई को बुलवाया अंजू के भाई ने थाने में रिपोर्ट दर्ज कराकर कस्वे में इस्तिस सरकारी अस्पताल में अंजू का इलाज सुरू करवाया अन्जू को सिर पर गहरी चोटे आने के कारण हालत में अभी कोई सुधार नहीं है खेरतल थाने में मामला दर्ज हो गया है वह पुलिस ने सरावी राजिंदर की तलास शुरू कर दिया क्या नाम उसका? राजिंदर क्यों मारता तुम्हारे को? अब कहा गया है? अब कहा गया हो? तुम्हारे सामने तुम्हारी मागों मारा था एक सातिर चोर और बाइक की चोरी के बाद गाड़ी की नमबर प्लेट साफ की और चलाने लगा पुलिस ने रोका तो खुद ही सविकार कर लिया कि बाइक चोरी की है खेरतल थाना चेतर के गाउं हरसौली से एक सातर चुर बड़ी चालागी से बाइक लेकर फरार हो गया और नमबर प्लेट साफ कर चलाने लगा मुखविर की सूचना रसगन रोर से बाइक पर आ रहे पाल सिंग उर्फ बूली पिता का नाम भगत सिंग गाउं राम नगर थाना खेरतल को रोकर मोटर साइकल के बारे में पूछा तो उसने अपने आप वाइक चोरी की होना बताया पुलिस ने नियायले में पेस किया वहां से दो दिन के पुलिस रोमान पर बेज दिया मुल्यम से कस्वे में हो रहे ही चोरियों की पूछताच की जा रही है तेरांग उन्नीस दो दो अजार चोर्वे को शाम साथ वजे करीब हर दौली स्टेंट से एक मोट साइकल सीडी डी डीलेक्स नमबर आज दे जीरो टू एस एच अठाइस तेरह चोरी हुई थी कि उसमें के दिन से मुखविर मामूर कर रहे जो अपनी टीम को लगा रखा था तो तो तीम ने मुल्यम अरपाल जिंग तरह बगस तिन जाती राय सिकर नवासी रामनगर को रेमांड लाये हैं। है और भारदातों के वारे में भारासा किया जाएगा। कौन कौन थे साथ इते और कौन थी और भारदातों में सामल राइए ये बाद रिमान के रोरान पूछी जाएए अवी तक कितनी मोच सेल बरहमद हो जो कि एसके अवी तक है कि एक मोच साइकल पर हमद हुई है और इसे और भी पर हमद की कि सम्भावना बगत वो चला एक fiddall I be a pilot and fly up so high philly me a rockstar and sing and dance philly be a teacher and teach everyone there are so many things I want to be a Smile school lets you be who you want to be to provide your child with world class facilities to induce seamless learning a message from the chairperson and founder Honorable Shreemateen Nirmal Yadav I take this opportunity to welcome you and your child to become a part of this budding legacy registration and admission now open please contact break after all of you guys welcome to Haryana Sarkar Dwarah 24 hours Bisley आपके हाथ योजना के तहित बिजली मंत्री के अपने ग्रैचित रिवाडी में पिलर बॉक्स योजना का उद्गाटन बिजली मंत्री केप्टन अजै सिंग यादव एवं पूर्व यूथ कॉंग्रेस अध्याच राव चरंजीव ने किया चरंजीव राव ने इस अबसर पर का कि उपबोकताओं को 24 गंटे बिजली उपलब्द कराने का बादा है इस योजना से आम जनता को बिजली सुविदा सुचारू रूप से मिल जाएगी कोई करणकुंज वेलफियर एसोचियर सन के अध्यक्ष बराश सिंग तौंगर ने कहा कि इस योजना से कॉलोनी बासियों को काफी फाइदा हो रहा है आसपास के ग्रामीर चेत्रों को भी बिजली का फाइदा मिलेगा बिजली बोर्ड के ईयो ने कहा कि इसमें बिजली के खुले तारों द्वारा दुर्गटना होने में कमी आएगी और बिजली की चोरी भी रुकेगी इस पैनल बॉक्स से आम ग्रहा को क्या बेनिफिट है देखिए जो लाइट की जो एक दिकत थी यहां पर उससे मुझे लगता है उसमें काफी निजाद मिलेगा इन लोगों को जी जी तो किस तरह से क्या बेनिफिट है इसमें निजाद से इन दसेंस यहां पर काफी दिनों से यह लोग मांग इस बात की रख रहे थे तो वो करी है मंत्वी जीनपूरी क्या है यह 24 गंटे बिजली का आपने यहां से कमिट्मेंट हुआ है ऐसा है जी काफी दिनों से जो इसे रिये की हमारे पांच शेगाव हैं की मांग चली आ रही थी 24 गंटे लाइट की यहां पहले बारा तेरा गंटे लाइट आ रही थी और जब यह प्लर बोस का जो उद्ग जिवराव का और सारे महिकमे का जोनोंने हमें काफी कॉपरेट करके और यह आज इसका उद्गाटन किया करनकुंज से आज पहली वार बर यह चारु रूप से आरंब हुआ है तो पहले चरण में कितने लोगों ने बेने पिट ले इसके पहले चरण में यह पांचोंज ना तो आम जंता में किस तरह का रुजहान है इस बात को आज बहुत सभी में उत्सा है सभी में बड़ी भारी खुशी की लाहर देख रहे हैं आप कितनी भीड यहां पर इखटी हुई है कि अब हमें का जो रात को डूटी करके यहां लोग बाहर से कमाने आए हुए हैं जो फै केबल लगा दिए इससे कोई एक्सिडेंट होने का या कोई सेफ्टी का सारा वो वेलिविट हो गया तो गोल्टे की दिक्कत नहीं आएगी ब्रेकडाउन नहीं होगी और इनको चोवीस घंटे बिजली देंगे बिना किसी कट के जी चोवीस घंटे किस तरह से प्रवाइद इससे कोई मलब आम जंता पर किसी तरह का बिल में किसी तरह का बढ़ चड़के आओ और कोई किसी तरह का ओर तू कोई किसी तरह का और कोई तो नहीं आएगा नहीं कोई बेनिफिट इसमें ऐसा कोई पर कोई भार नहीं पड़ेगा बलके और हमने बेनिफिट दिया है कि जो इनके अभी तक के पिछले पुराने बिलु पकाया पड़े होए हैं वो सारे माफ करें चाते हैं यहां केम्पी होती लेकिन उसमें चीज का फर्क जरूर रहता है जिस तरह से चोरी का एक बहुत रहता था तो इससे क्या बनिफिट मिलेगर क्या इस तब लगाम लगता पाईगी इस पर चोरी करने की जगा भी खतम हो गई है और हम कोई नीच आते हैं को चोरी करें हम भी ध्यान लखेंगे लेकिन इससे सेव्टी सबसी जाता है क्योंकि एक्सिटेंट नी होगा बीली 24 गंटे आपको मिलेगी पशू का नुकसान ने किसी गाय मर्गी बैस टाया तो इसमें रिवाडी जिले की बात करें तो किस तरह का काहां का पर इसतर परस्ताव है जिसमें हमने कई गाहों कर रहा था आलमुस काम हो गया बूरे आगे ऊगहोर दूसरे चलव में सवैची ऊचिक पर उछना है जो गवाले यह जो भी गौवाले इसमें विलिंट आपके लिए में कहेंगे करवाले हमारे पर फंड्स की काम की कमी निया कितने वी काम करो कितने वी काम करो थांक चलते चलते एक नजर सुर्कियों की ओर इंटर आसे अना क्रिकेट टूर्णमेंट ना आयूजन च्छे टीमों ने हिस्सा लिया सरावी ने पत्नी को फीटा पत्नी बेहुत पत्नी फरार वाइक चोर ग्रपतार दो दिन गेत पुलिस रिमांड पर पूर्व यूथ कॉंग्रेस अध्यच ने किया करण सुन्ज में बिजली पिलर बॉक्स का उद्गाटन पिलर बॉक्स कनेक्शन लेने वालों को दिया 24 गटे बिजली का बादा मेरे साथ बी टीबी की पूरी टीम को दीजिये जाज़ जै कबरे अभी तक के प्रायो जखेंग अविराज वर्ड स्कूल राजपुरा रोड धारु हेडा